हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आए हैं अपनी ननद के बेटे की गोद भराई में। तो देखिए हम सभी लोग आए हुए हैं। ये हम काफ़ी दूर आए हैं, गांव में हम आए हैं गोद भराई करने और यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है। आज हम आपको पूरा दिखाएंगे कि हमारे यहाँ गोद भराई की रस्में कैसे होती हैं। आप सभी लोग वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके भी बेल आइकन को प्रेस कर लेना। देखिए ये फ्रूट आए हुए हैं, हमारी ननद के बेटे की है गोद भराई और सारे रिश्तेदार आए हुए हैं, जितने भी दूर दूर से पास पास के जो भी रिलेटिव हैं हमारे गोद भराई में लगभग हम लोग साठ सत्तर लोग आए हुए हैं यहाँ पर। और ये गांव है, यहाँ पर शहर नहीं है, तो पूरा गांव का ही माहौल है और लड़की भी गांव की है और बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए ये है, ये लड़की की भाभी हैं जो कि सभी महिलाओं के पैर छू रही हैं। जितने लोग आए हुए हैं सभी के ये पैर छू रही हैं, सबका स्वागत कर रही हैं पैर छू के। और ये हम लोग जो सामान लेकर आए हैं वो सारा सामान लगाया जा रहा है। बैग में साड़ियाँ हैं, पांच साड़ियाँ आई हैं और पांच प्रकार के फ्रूट आए हुए हैं जिसमें केला, सेब, संतरा, अंगूर, अनार सब कुछ है और मिठाइयाँ हैं। तो सब लोग बैठे हुए हैं। एक आध सामान हमारे यहाँ गोल्ड का भी चलता है, जब गोद भराई करने जाई जाती है तो गोल्ड का सामान भी ले जाते हैं। ननद हमारी बहू के लिए झुमकी लेकर आई हैं और पैरों के लिए पायल हैं, अंगूठी है, जो अंगूठी तो engagement के टाइम पे पहनाई जाएगी और जितना भी सामान होगा वो सब अभी पहले ही पहना दिया जाएगा। आप सभी लोग देखते रहिएगा कि हमारे यहाँ कैसे गोद भराई की जाती है। अभी देखना लड़की आएगी, हम आपको लड़की भी दिखाएंगे। अभी नाश्ता हो रहा है, जो लोग आए हुए थे सब लोग नाश्ता कर रहे हैं। नाश्ते में भी बहुत सारा सामान है। गांव के हिसाब से इन्होंने बहुत अच्छा डेकोरेशन भी किया हुआ है। ये देखिए ये झुमकी है और अंगूठी है, पायल है। ये सामान आया हुआ है जो हम लोग लेके आए हैं। और ये पांच साड़ियाँ हैं, सुहाग का पूरा सामान है, makeup का सामान है। काफ़ी अच्छा किया है इन्होंने। बहुत ज़्यादा अमीर नहीं है ये, लेकिन अपने हिसाब से इन्होंने बहुत अच्छा किया है। गोद भराई बहुत अच्छे ढंग से इन्होंने निपटाई है।
झुमकी भी इनकी जो लेके गई हैं, भारी हैं, बहुत छोटी नहीं है। ये सैंडल आई हुई हैं, जो कि बहू के लिए आई हैं सैंडल। ये सारा सामान गोद भराई का है। ये सभी सामान लड़की के लिए लाया गया है और ये सभी कुछ हमारे यहाँ चलता है। जब हमारे यहाँ किसी की भी गोद भराई होती है तो ये सारे सामान ऐसे ही ले जाए जाते हैं। तो देखो ये लड़की आ चुकी है, दुबली पतली लड़की है, सीधी सादी सी गांव की लड़की है। अब ये जो भी सामान होगा हमारा, जो साड़ी वगैरह इनके लिए आई है इनको पहनाने के लिए, ये सब कुछ इनको दे दिया जाएगा और इनको इनको हम लोग तैयार करेंगे। जो लोग इधर से आए हैं यही लड़की को तैयार करेंगे, मायके वाले कोई नहीं तैयार करते हैं। जो लोग गोद भराई करने जाते हैं वही पूरा इनको सजाएंगे, तैयार करेंगे, कपड़े वगैरह यही के लोग चेंज करवाएंगे। इधर के लोग जो हमारी तरफ से आए हुए हैं। तो हमारी ननंद की जो बेटी हैं, ये बड़ी बेटी हैं जो ऑरेंज साड़ी पहने हुए हैं, यही जाके इनको साड़ी वगैरह पहनाएंगी, इनका makeup करेंगी और इनको सजा के बाहर लाएंगी। तब गोद भराई की रस्म शुरू होगी, तब हम लोग गोद भराई करेंगे। अब ये चली गई हैं अंदर कपड़े पहनाने के लिए और इनको कपड़े पहनाकर तैयार करके बाहर लेके आएंगी। उसके बाद आगे के कार्यक्रम शुरू होंगे। अभी सब लोग फ़ोटो शूट करवा रहे हैं क्योंकि कैमरामैन लगे हुआ है, तो बच्चों को बहुत ज़्यादा शौक है फ़ोटो खिंचवाने का, तो बच्चे अपना अलग अलग तरह से पोज दे देकर फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। बच्चों को बहुत मस्ती आ रही है। सब लोग बैठे हुए हैं और फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तब तक ये लड़की भी तैयार होके आ गई है। तो देखिए ये दुल्हन आ गई है, इन्हीं की गोद भराई करेंगे हम लोग। इनको सब लोगों ने बैठा दिया है और ये इनकी जो ननंद है, हमारी ननंद की बेटी है जो, ये इनको चूड़ियाँ पहनाएंगी, कान में झुमकी पहनाएंगी, पैरों में पायल पहनाएंगी, जितना भी सामान आया है, हाथों में चूड़ियाँ वगैरह सब कुछ इधर ही से पहनाया जाएगा। तो ये नंद की बेटी हैं जो कि अपनी भाभी को सजा रही हैं, तैयार कर रही हैं। इनके घर की तरफ से कोई भी नहीं पहनाएगा कुछ भी, जो ननंद होती हैं वही भाभी को तैयार करती हैं। हमारे यहाँ ऐसे इस रस्म को किया जाता है। जो नंदे होती हैं वही करती हैं ये सारे काम। भाभी की पूरी साज सज्जा नंदे ही करती हैं। तो देखिए ननंद पायल पहनाने जा रही हैं और ये पायल पहना देंगी और उसके बाद ये पूरी तरह से तैयार हो जाएंगी। अंगूठी अभी नहीं पहनाई जाएगी, अंगूठी जब लड़का आएगा वो ही पहनाएगा। ये सारे काम रस्म रिवाज से होते हैं, तो जैसे जिस चीज़ की रीत होती है उसी तरह से हम लोग ये सारे काम करते हैं। तो देखिए गोद भराई की रस्म शुरू हो चुकी है।
पहले दुल्हन को टीका लगाया जाएगा, फिर मिठाई खिलाई जाएगी और उसके आंचल में कुछ फ्रूट, मेवा वगैरह डाला जाता है। ये शगुन बहुत ज़रूरी होता है और ये बहुत शुभ भी होता है फ्रेंड्स। इस रस्म का होना बहुत अच्छा रहता है। ये रस्म हमारे यहाँ ज़रूर होती है। जब भी शादी बारात होती है किसी की तो सबसे पहली रस्म यही होती है गोद भराई की। और ये गोद भराई होने के बाद हम यही समझ लेते हैं कि आधी शादी हो गई है और उसके बाद जब बारात होती है तो पूरी शादी हो जाती है। इसी तरह से जितनी महिलाएं आएंगी एक एक करके फ्रूट, मेवा, पैसे सब कुछ आंचल में डालेंगी, रोली टीका लगाएंगी और उसके बाद कुछ पैसे भी दिए जाते हैं गिफ्ट के रूप में, उपहार के रूप में। इस तरह से सभी महिलाएं एक एक करके इस काम को करती हैं और बहू को आशीर्वाद भी देती हैं। ये सब रस्म करना बहुत अच्छा लगता है, देखना भी बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। मैंने आपको गोद भराई की इससे पहले भी वीडियो दी है, आप लोग उस वीडियो को भी देख लेना, उसमें भी बहुत अच्छे से सारे रस्म रिवाज के बारे में मैंने बताया है और इस वीडियो में भी मैंने आपको इस रस्म के बारे में बहुत अच्छे से बता दिया है। तो आप लोग देखिए कि हमारे यहाँ कैसे गोद भराई होती है, आप लोगों के यहाँ कैसे होती है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। तो सब लोग धीरे धीरे करके इस रस्म को कर चुके हैं, एक एक करके, क्योंकि इस काम को करने में लगभग एक घंटा लग जाता है, क्योंकि महिलाएं बहुत ज़्यादा थीं, महिलाओं के साथ साथ लड़कियां भी थीं और सभी को बहुत अच्छा लगता है, बहुत शौक़ रहता है कि नई नई दुल्हन के आंचल में फ्रूट दें, उनको उपहार दें और उनके माथे पे रोली लगाएं, तो सबको बहुत अच्छा लगता है। इसलिए सभी बच्चे बड़े इस काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। अब होगी engagement की रस्म, जिसमें लड़का लड़की एक दूसरे को अंगूठी पहनाएंगे। तो बहुत बड़ा इंतज़ाम नहीं है, छोटा सा ही इंतज़ाम हुआ है, लेकिन बहुत आनंद आया है फ्रेंड्स। लड़के ने अंगूठी पहना दी है और अब लड़की भी लड़के को अंगूठी पहना देगी। तो देखिए ये हमारी ननंद का बेटा है, बड़ा बेटा है ये। एक बेटी की शादी इन्होंने पहले की थी और ये दूसरा बेटा है, इसकी भी आज engagement हो गई।